गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। एक उत्तम औषधि सभी को लाभदायक होती है, पर जिनका पेट साफ होता है उन्हें वो तत्काल गुण दिखाती है। अपच के कारण जिनका पेट खराब है उन्हें वही दवा कम लाभ पहुंचाएगी, देर में असर करेगी। गुणकारी इंजेक्शन भी जिनका खून खराब है उन्हें इतना लाभ नहीं पहुंचाते जितना शुद्ध रक्त वालों को। इसमें दवा का कोई पक्षपात नहीं और न ही इस बात का निषेध है कि जिन्हें अपच हो या खून खराब हो वे दवा या इंजेक्शन ले ही नहीं। ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं है, पर स्पष्ट बात यह है कि जिनकी आत्मा में सतयुग की मात्रा अधिक है उन्हें गायत्री उन लोगों की अपेक्षा बहुत अधिक, बहुत शीघ्र लाभ पहुंचाती है जिनमें दुर्गुण और कुविचार भरे हुए हैं। अब सवाल ये उठता है कि ब्राह्मण किसी जाति विशेष के व्यक्ति को हम कहेंगे? नहीं, सद्भावना युक्त व्यक्ति ब्राह्मण कहे जाते हैं। जिनमें ब्राह्मणत्व मौजूद है उनके लिए गायत्री परम तप है, परम साधन है। इस साधना का आश्रय लेकर वे अपना लोक परलोक सभी बड़ी सरलतापूर्वक सुख शांतिमय बना सकते हैं। उनके लिए ये गायत्री माता इतनी दयालु और दानी सिद्ध होती हैं जितनी शरीर को जन्म देने वाली परम करुणामयी माता भी नहीं हो सकती। स्कंद पुराण में कहा गया है, गायत्री सर्व वेदमयी पराविद्या है, यही ब्राह्मण की माता है, यही नित्य सच्चिदानंद स्वरूप तथा महाभावमयी है। गायत्री वेदों की माता है, गायत्री ब्राह्मण की माता है। ये गायन करने वाले का त्राण करती हैं, यानी उद्धार करती हैं, इसीलिए गायत्री कहते हैं। काठक संहिता में कहा गया है, ये क्यों पूछते हो कि ब्राह्मण का बाप कौन है, माता कौन है? ब्रह्म ज्ञान ही उसका बाप है और वही बाबा है। युद्र यामल तंत्र में कहा गया है, ओमकार को पिता और गायत्री को माता रूप में जो नहीं जानता वो ब्राह्मण वर्ण शंकर है। ब्राह्मण की माता गायत्री और पिता वेद हैं।
महो उपनिषद में कहा गया है, मेरी माता कौन है, पिता कौन है, कुल कौन, जो इस रहस्य को जानता है वो ब्राह्मण है। ब्राह्मण की गायत्री ही माता है, वेद ही पिता है, ब्रह्म ही कुल है। ब्राह्मण के जीवन का लक्ष्य आत्म बलम एवं ब्रह्म तेज को प्राप्त करना है। वो जानता है कि संसार में जो कुछ उत्तम है वो सभी आत्मबल और ब्रह्म तेज उपलब्ध करने पर प्राप्त किया जा सकता है। इसीलिए वो संपूर्ण आनंदों के लिए वेद जननी गायत्री का ही आश्रय लेता है। ब्रह्म वर्चस जिसने प्राप्त किया उसके लिए गायत्री साक्षात कामधेनु गौ के समान है। उसे इसी महाशक्ति के द्वारा अपनी अभीष्ट कामना पूर्ण करने वाले वरदान मिल जाते हैं। इसलिए गायत्री को वरदात्री कहा गया है। उसे परम देवी भी कहते हैं। ये सभी देवी शक्तियाँ देवी कहलाती हैं, पर अन्य दिव्य शक्तियों की सीमा थोड़ी थोड़ी है। वे उपासना करने पर मनुष्य का सीमित कल्याण करती हैं, किंतु गायत्री के लिए ऐसा कोई सीमा बंध नहीं। उसके गर्भ में समस्त शक्तियां सन्निहित होने से परम देवी कही जाती हैं। सच्चे मन से उपासना करके यदि उसका थोड़ा सा भी अनुग्रह प्राप्त किया जा सके तो साधक उस परम गति को प्राप्त कर लेता है, जिसके कारण लोक में सुख और परलोक में अभीष्ट शांति प्राप्त होती है। कहा भी गया है, उस वरदात्री परम देवी गायत्री को नमस्कार है, जिसकी लेश मात्र कृपा से द्विज परम गति को प्राप्त होते हैं। ब्राह्मण का ब्राह्मणत्व बहुत कुछ गायत्री उपासना पर निर्भर रहता है, क्योंकि जो सद्गुण सामान्य लौकिक प्रयत्न करने पर बहुत कठिनाई से प्राप्त होते हैं, वे उस उपासना के माध्यम से स्वयमेव विकसित होने लगते हैं और उन अंतः स्फुरणाओं के जागरण से उसका ब्राह्मणत्व दिन दिन सुदृढ़ होता जाता है। आत्मा में पवित्रता का अंश दिन दिन बढ़ता जाता है। तंत्र सार में कहा गया है, जप निष्ठा द्विज सब यज्ञों के फल को प्राप्त करता है, यानी जो निष्ठा से जप करता है वो सारे यज्ञों के फल को प्राप्त करता है। उस पर देवता प्रसन्न होते हैं और उनकी प्रसन्नता से लोक में सुख तथा परलोक में मुक्ति प्राप्त होती है। आसुरी शक्तियां उसे भयभीत नहीं करती। अन्य सभी साधना में अन्य सभी साधनाओं द्वारा हो सकने वाले लाभ प्राप्त हो जाते हैं।
ब्राह्मण चाहे कोई अन्य उपासना करे या ना करे, पर वो केवल गायत्री मंत्र से ही सिद्धि प्राप्त कर सकता है। गायत्री की भली प्रकार उपासना करने से द्विज निर्भर हो जाते हैं। वैसे तो पंच यज्ञों को लौकिक नियम धर्मों में आवश्यक नित्य कर्म माना गया है और प्रतिदिन ब्रह्म यज्ञ, देव यज्ञ, पितृ यज्ञ, भूत यज्ञ, अतिथि यज्ञ, इन पांच यज्ञों का करना सभी के लिए विधान है। पर आध्यात्मिक दृष्टि से अकेले गायत्री जप में पांच यज्ञों का समावेश है। गायत्री के पांच अंग भी पांच ब्रह्म यज्ञ कहे गए हैं। नित्य उपासना करने से पांचों दैनिक यज्ञों का फल प्राप्त होता है। प्राचीन काल में अनेक साधकों ने इसी उपासना के द्वारा मानव जीवन की सफलता का सर्वोच्च प्रतीक ब्रह्म ऋषि पद पाया। इतना ही नहीं, देवताओं ने भी इसी महामंत्र की शक्ति से असुरों को परास्त कर अपना देवत्व स्थिर रखा। अधिक क्या कहने की आवश्यकता है? भली प्रकार साधना की हुई ये गायत्री विद्या द्विजों के लिए कामधेनु के समान सब सिद्धियों को देने वाली है। इस कामधेनु का दूध ही इस जगत तल का परम रस कहलाता है। इसी को ब्रह्मानंद कहते हैं। इससे मधुर आनंददायक और उल्लास भरी मादक वस्तु और कोई संसार में नहीं। जिसे इस कामधेनु का दूध पीने को मिल गया, उसके सभी अभाव दूर हो जाते हैं। कोई वस्तु ऐसी नहीं जो उसके करतल पर ना रहती हो। ऐसी ब्रह्म सिद्धि प्राप्त गायत्री उपासक अपने आप को सर्व संतुष्ट, सर्व सुखी अनुभव करते हैं। उसके आंतरिक आनंद एवं उल्लास का ठिकाना नहीं रहता। इसीलिए कहा जाता है कि gayatri brahman ki kamdhenu है। आज के लिए इतना ही।